जैहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज की वीडियो में हमारे पास यूपी बोर्ड क्लाश 12 के 2023-24 के रसायन विज्ञान का मॉडल पेपर और ये पेपर आप लोगं की परिच्छा के दिश्ची से बहुत ही महतुपोंड है आप इस पेपर में आए हुए सभी कोश्चन्स को ध्यान से देखिएगा और इन सभी कोश्चन्स को आप हल करने का प्रयास जरूर कीजिएगा अगर आप सभी कोश्चन्स को हल करते हैं तो ये समाझ लीजिएगा कि आप इस तयारी बहुत ही अच्छी है अगर question को हल करने में दिक्कत आ रही है तो तैयारी को और मजबूत कीजिए board exam में अच्छे नंबर पाने के लिए चलिए इन देखते हैं किस टाइब से questions आये थे इस model paper में ये पहला हमारा question है 8 gram NaOH 4.500 ml विलेयन में घुला है विलेयन की molarta है molarity आपको बताना है कि अगर 8 gram इनने 450 ml विलेयन में घुला है तो इस विलेयन की molarta क्या होगी इसका right answer आपका पहला वाला है 0.444 mol ये आपका पहला वाला option right answer है ये बाकी के 3 answer गलत दिये गए है इसको आप solve करेंगे तो ये आपको पहला मिल जाएगा खावाला है प्रथम कोटी की अभिक्रिया के लिए वेग इस्थिरांक आ रहे है और अर्ध आयुकाल T by 2 होता है इसमें संबंध क्या है ये बताईए simple भासा में आपको वेग इस्थिरांक और अर्ध आयुकाल में संबंध बताना है प्रथम कोटी की अभिक्रिया के लिए तो इसका right answer आपका पहला है ये 90% sure है 100% बिलकुल नहीं बोल रहे हैं ये आप ध्यां रखिएगा तो T1 by 2 यानि अर्ध आयुकाल बराबर 0.693 upon K ये वाला आपका पहला वाला option सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे ये गावाला question है 20 ग्राम काश्टिक सोडा जिसको हम NaOH ये sodium hydroxide बोलते हैं तो 20 ग्राम NaOH जो 440 ग्राम विलेय में घोला गया है विलेयन की मोललता बताईए ध्यान रहे molarta आपसे नहीं पूँचा जा रहा है molarity नहीं पूची गई है आपसे molality, molalta बताना है तो विलेयन की molalta क्या हो जाएगी 4 option दिये गए है अगर आपको आ रहा है तो आप comment करके जल्दी से बता दीजिए इसके बाद तो answer हम बताने ही वाले है लेकिन अगर आपको answer पता है तो एक बार कोशिस कीजिए कि आप comment करके हमें इसका answer बताएं फिलाल इसका right answer हो जाएगा आपका पहला 1.1363 होता है तो तीन अंक तक दिये गए हैं तो पहला option आपका सई हो जाएगा आगे बढ़ेंगे आगे वाला हमारा question है विशिष्ट प्रतिरोध का मातरक क्या होता है तो विशिष्ट प्रतिरोध का मातरक होता है ohm meter यहाँ पर meter नहीं centimeter है तो हमने कर दिया centimeter यानि आवाला option आपका सई हो गया मोहर लवण क्या है दूइक लवण यानि डबल साल्ट को ही यह मोहर लवण बोलते है आगे बढ़ेंगे चावाला question है CO, NH3, 5, C, L, C, L2 में कोबाल्ट यानि की CO की आक्सी करण अवस्था बतानी है carbon dioxide नहीं है इसको हम कोबाल्ट भी बोलते है अगर कुछ और भी आप बोल सकते हैं फिलाल लेकिन ठीक है आपको CO की आक्सी करण अवस्था बतानी है तीन option दिये गए है प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4 यह चौथा option है आपका इसमें अगर आप right answer देखेंगे तो आपका plus 3 वाला option यह आपका सही option है यह आपका CO की आक्सी करण अवस्था आगे बढ़ेंगे आगे हमारा question है दूसरा D-block के तत्तों के निमने गुणों की ब्याख्या कीजिए यानि कि D-block के तत्तों का electronic विन्यास आपको बताना है और चुमबकियगूर बताना है कि चुमबकियगूर कैसे कौन कौन से तत्तों में पाय जाते है यह बताना है आपका हो जाएगा काम दो दो लाइन दोनों में लिख दीजिएगा दो नमबर आपका पूरा मिल जाएगा आगे बढ़ेंगे राउल्ट का नियम आपको लिखना है यह भी दो नमबर आपको लिखना है इसको आप जरूर तयार कर लीजिएगा चालकतों को परिवासित कीजिए तथा चालकतों परतिरोध में संबंध लिखिए यह आपको बताना है आगे बढ़ेंगे 0 degree Celsius ताप पर 0.45 gram glucose को 200 ml जल में घोल कर विलेन मनाया गया है इसमें आपको परासरन रदाब बताना है ठीक है आपको Osmotic Pressure आपको बताना पड़ेगा इसे आप बता दीजिएगा परासरन रदाब इसका क्या होगा लिगेंड किसे कहते हैं बोड पर इच्छा में आया हुआ कोश्चन है इसको भी आप तयार कर लिजिएगा उधारन सहित लिगेंड आप एक उधारन बढ़िया चार्ट वगएरा बनाकर दिखा दीजिएगा अभिक्रिया की आणविक्ता और कोटी में अंतर जिस कोश्चन की बात अभी हम उपर कर रहे थे वही कोश्चन यह है कि अभिक्रिया की आणविक्ता और कोटी में क्या अंतर होता है फिर चौथा कोश्चन आपका आगया यह है 5.8 ग्राम एसी टोन 22 ग्राम जल में विले हो तो एसी टोन जल के मोल प्रभाज ग्याद करो मोल प्रभाज आपको बताना है कोलराउस के नियम को उधारनर सहित लिखना है कोलराउस का नियम बताना है फिर है प्रथम कोटी की अभिक्रिया के लिए सिद्ध की जिये की अभिक्रिया के 99.9 प्रतिसत पूर्ड होने में लगा समय अर्ध आयुकाल का 10 गुना होगा सिद्ध करने वाले question बिल्कुल नहीं छोड़ने हैं इनको आपको सिद्ध करना ही है कुछ नहीं है तो तीन में से एक number तो दे कर ही जाएगा अगर कुछ नहीं देगा तो अगला question है हमारा संक्रमर तत्तों को उदाहरनर सही समझाए तथा इसके दो गुण को लिखिए आगे बढ़ेंगे IUPAC नाम लिखना है सभी का चारों का आपको IUPAC नाम लिखना है फिर है हमारा अगला question चार नंबर का है 7.5 ग्राम पदार्थ को 75 ग्राम जल में घोलने पर हीमान के में 1.2 डेगरी सेल्सियस की कमी हुई पदार्थ का अड़ उभार गयात करो जल में मोलल अवनमन इस्थिरांग कितना है आपका यहाँ पर इतना दिया गया है यह मिट जाता है तो आपको यह मोलल अवनमन इस्थिरांग कितना दिया गया है और बोला जा रहा है कि पदार्थ का आपको अड़ुभार गयात करना है सारी बैलूस आपको उपर यहाँ पर दी गई है question को अच्छे से पढ़के आपको इसको solve कर लेना है फिर है बिद्दुतरास आइनिक स्रेड़ी किसे कहते है most important question for board exam यह आपको बताना इसके प्रमुक लच्छण आपको जरूर लिखने है फिर अन्ता संक्रमार्थ तो किसे कहते है इसके तीन लच्छण लिखिए यह भी आपको बताना है potassium dichromate बनाने की विधी लिखिए क्या तथा क्या होगा जब क्या होगा जब क्या होगा इसकी अभिक्रिया क्या है SO2 अमलिये तथा HCl के साथ कराएंगे यानि कि बोला जा रहा है potassium dichromate पहले बनाने की विधी लिखिए फिर आप अगले में लिखिए कि क्या होगा जब potassium dichromate की अभिक्रिया potassium dichromate के अभिक्रिया हम लिए SO2 से कराएंगे और क्या होगा जब इसकी अभिक्रिया हम HCL से कराएंगे या फिर अगर आप इतना लंबा चाउड़ा question लिखने के सौकी नहीं है नहीं आ रहा है आपको ये वाला question पूरा आपका तो इतने के जगापर आप नीचे वाला question कर सकते हैं निमलिखित में निमलिखित का प्रभावी परमाड उक्रमांग EAN ग्याद कीजिए करो रेखांके तत्तों का ठीक है रेखांके तत्तों यहाँ पर दिये गए होंगे जो भीस में दिये गए है F, C, U, C, O और N, I, P, T इनका आपको क्या करना है परमाड उक्रमांग ग्याद करना है और इसमें question में जिसमें भी इसकी demand है आपको लिखना है ठीक है आगे बढ़ेंगे हैं थोड़ा सा प्रथम कोटी की विक्रिया किसे कहते हैं मैंने बोला कि इसको आप ज़रूरियाद कीजिए प्रथम कोटी, दुतिय कोटी, सूने कोटी वर्नर के सिध्धांत को उधारन सही समझाईए फिर संचारन किसे कहते हैं कलाश 10th का question है इसको प्रभावित करने वाले कारक और उससे बचने के उपाय लिखिए पोटैसियम पर्माइगनेट को बनाने की विधी लिखिए तथा क्या होता है जब पोटैसियम पर्माइगनेट के विक्रिया अमलिये माद्यम में आकसैलिक अमल तथा H2O2 के साथ कराते हैं अलग-अलग क्या होता है यह आपको लिखना पड़ेगा खावाले question पर आएंगे यह वाला question है हमारे निमलिखिद में केंद्रे धादू पर्माडू Central Metal of Iron जो होता है Central Metal Iron का समन्वे ग्याद करो और यहाँ पर बूला जा रहा है केंद्रे धादू पर्माडू को समन्वे ग्याद करना है इन सभी तत्तों में जो इसे भी योगिक दिये गए हैं इन में या फिर अगर आप यह question नहीं समझ पा रहे हैं समझ से बाहर जा रहा है यह question तो इसकी जगापर सन्योजगता आबंद सिध्धांद इसको आप BBT सिध्धांद बोलते हैं इसको आप उदाहर सही समझा सकते हैं explain balance bond theory with example balance bond theory आपको समझा देनी है इतने question थे इस बार के अर्धवासिक परिच्छा में अच्छे से पढ़े होंगे तो मुझे लगता है कि कम से कम 70% question आपको solve करना चाहिए और अगर आप board exam की दिर्ष्ट से इसको देख रहे हैं हाफ फिरली की exam से नहीं देख रहे हैं तो आप process कीजिए कि जितने भी आपके इसमें question दिये गए हैं आप सभी question को solve कीजिए सभी question को अच्छे से solve करेंगे तो आपके board exam में अच्छे number पाने के chances बढ़ जाएंगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही था ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें comment करके बताईएगा फिलाल हम मिलते हैं से किसी next वीडियो में जय हिंद